इस वीडियो में हम Transitional Devices से मतलिक पढ़ेंगे Transitional Devices Examples के थूँ हम पढ़ना शुरू करेंगे यानि मैं आपको one by one different examples दूँगी जिससे आप बहता तरीके से Transitional Devices को समझ पाएंगे शुरू करते हैं पहली example की तरफ चलते हैं पहली example है Students should be on time Full stop Furthermore, they should be properly dressed Students should be on time Furthermore, they should be properly dressed यहाँ पर यानि हमें यह बताया जा रहा है कि बच्चों को वक्त पर आना चाहिए Students should be on time Full stop फिर यहाँ पर आप colored में देख सकते हैं कि यहाँ पर लिखावा है furthermore furthermore हमारे पास एक transitional device है ठीक है और आगे क्या जुमला है They should be properly dressed यानि कि उनको साफ सुत्रे कपड़े पहनने चाहिए या proper मतलब और उसी से मतलब एक दूसरा जुमला add किया गया तो एक transitional device का हमने इस्तेमाल कर दिया अब यह जो transitional device है इसको हम कहेंगे वो वनी transitional device जिसमें हम कुछ add करना चाहरे हों तो हम इन transitional devices का इस्तेमाल करते हैं जिनको हम आगे चलके पढ़ेंगे लेकिन फिलहाल अगर हम यहाँ पर देखें तो अब इस जुमले का क्या मतलब बनता है students should be on time यानि students को या बच्चों को वक्त पर आना चाहिए further more इसके इलावा they should be properly dressed उन्हें सही से कपड़े पहनने चाहिए या साफ सुत्रे कपड़े पहनने चाहिए एक जुमले के addition में दूसरा जुमला चलें अब हम दूसरी example की तिरफ चलते हैं दूसरी example है I have been to many countries I have been to many countries यानि मैं बहुत से ममालिक जा चुकी हूँ for instance यानि मिस्ताल के तौर पे I have been to China, America, Canada and Spain अब मैं कहां कहां जा चुकी हूँ I have been to या मैं जा चुकी हूँ China, America, Canada and Spain अब यहां पर क्या है दो जुमलों को एक दूसरे से मिलाया जा रहा है लेकिन किस सूरत में कि यहां पे हमने for instance का استعمال किया यह भी एक transitional device है हमारे पास ठीक है लेकिन यहां पे और उपर वाली transitional device में क्या फर्क है कि जुमलों को तो यह मिला ही रही है लेकिन यहां पर हम एक example के लिए यूज करें है जैसा कि पहली वाली transitional device हमारे पास addition के लिए यूज की गई थी ठीक है जब किसी चीज को add किया जा रहा था यह वाली transitional device हमारे पास example के लिए यूज की जा रही है example का मतलब होता है मिसाल देना मैं बहुत से ममालक जा चुकी हूँ मिसाल के तौर पे मैं चाइना, अमरीका, कैनडा और स्पेन गई हूँ तो अब यह जो transitional device है यह भी क्या कर रहा है दो जुमलों को आपस में जोड रहा है यानि एक ही बात दूसरे जुमले में भी चल रही है तरम्यान में transition device का इस्तेमाल कर दिया for instance इसी तरह example के लिए भी बहुत सी transitional devices होती है जिनके मुतलिक हम आगे चलके पढ़ेंगे अगली example की तरफ चलते हैं He was late to class again full stop In other words He did not या didn't wake up on time He was late to class again यानि वो class में फिर से late आया In other words दूसरे अलफाज में He did not wake up on time या He didn't wake up on time यानि के वो वक्त पर नहीं उठा अब हमारे पास ये भी एक transitional device है In other words ठीक है और इस transitional device का हम क्यों इस्तेमाल कर रहें ये भी बाकी जुम्लों की तरहां इन दो जुम्लों को आपस में जोड रही है लेकिन अब यहां पर क्या किया जा रहा है किसी चीज़ के उपर emphasize या अपनी बात को support करने के लिए यानि इसके favor में यानि एक बात कही गई He was late to class again यानि वो class में late आया एक बात एक मुकमल हो गई अब इस बात को आगे बताने के लिए यानि प्रूफ करने के लिए या कोई इसका हवाला देने के लिए हमने इस्तेमाल किया एक transitional device in other words यानि दूसरे अलफाज में और फिर हमने अगला जुम्ला बताया कि He did not wake up on time या He didn't wake up on time कि वो वक्त पर नहीं उठा तो अब ये पहले जुम्ले की ही सपोर्ट में दूसरा जुम्ला है जो के बता रहा है कि वो क्लास में इस वज़े से भी लेट हो सकता है क्योंकि वो वक्त पर नहीं उठा तो ये भी हमारे पास एक transitional device है जो emphasize करने के लिए यानि जोर देने के लिए अपने एक जुम्ले के उपर इस्तमाल की जाती है अब emphasize से भी मतलिक हमारे पास बहुत से transitional devices होते हैं आगे चलके वीडियो में हम उनसे मतलिक भी पढ़ेंगे लेकिन इन तीन मुखतलिफ एक्जामपल्स में या इन तीन मुखतलिफ जुम्लों में आपने transitional devices से मतलिक पढ़ा होगा अब transitional devices हमारे पास क्या होता है कि वो एक जुम्ले को दूसरे जुम्ले से या एक paragraph को दूसरे paragraph से connect कर रहा होता है ठीक है यानि सबसे पहले तो वो एक information को summarize कर रहा है या एक छोटे form में खुलासा आपको किसी चीज़ का बता रहा होता है ठीक है और फिर ये क्या करता है ये हमारे पास relation बनाता है जुम्लों के दरम्यान में ठीक है relation between sentences यानि जुम्लों के दरम्यान में यहाँ पर एक तालुक बनाया जा रहा है without any break या jump यानि कि यहाँ पर कोई gap नहीं आ रहा कोई jump नहीं आ रहा कि वो एक continuity में यानि एक flow में आपको sentence जो है मिल रहा होता है आपको ऐसा नहीं लग रहा होता कि अचानक से break आई और फिर दूसरा जुम्ला शुरू हो गया यानि ये क्या करता है हमें पता चला कि ये वो अलफाज होते हैं जो दो जुम्लों को आपस में जोड रहे होते हैं यानि कि ब्रेक या jump ना आए उस जुम्ले में कोई तो इसलिए हम transitional device का इस्तमाल करते हैं मुखतलिफ तरहां कि transitional devices होती है addition के लिए इस्तमाल होती है कुछ example देने के लिए समाल होती है कुछ अपनी बात को emphasize करने के लिए जोड देने के लिए समाल की जाती है आगे की वीडियो में हम मुखतलिफ examples को भी पढ़ेंगे अब आप इस वीडियो को देखें और साथ में transitional devices को दोबारा से दोहराईए